आज के समय में जहां पेटरोल और डीजल काफी जादा महंगयों हो चुके हैं और भविश्य में भी इनकी कीमतें कम होने के कोई आसार नहीं दिखते तो कार में CNG किट लगवाना एक फाइदेका सौधा दिखता है हाना कि CNG भी लगातार महंगी होती जा रही है लेकिन CNG के साथ अच्छी बात ये है कि गाड़ी पेटरोल और डीजल से कहीं ज़्यादा एवरेज देती है इसलिए लोग अब भी CNG कारों की तरफ उम्मीद भरी नजरों से देख रहे हैं लेकिन अब भी लोगों के मन में ये सवाल है कि वो अपनी पेटरोल कार में CNG किट लगवाएं या कंपनी फिटिट कार ही खरीद लें तो चलिए आज हम इस वीडियो में आपके इसी तरह के सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे और हम आपको दोनों तरह की CNG किट के फायदे और नुकसान की जानकारी दिये देते हैं अगर आपके पास पुरानी पेटरोल कार है और आप उसमें CNG किट लगवाना चाहते हैं तो आप आसानी से ऐसा कर सकते हैं इसके लिए बस एक अच्छे मेकेनिक की जरूरत होती है एक बार CNG किट लगने के बाद पेटरोल के मुकाबले ये काफी सस्ती बढ़ती है वही नई कार खरीदना महंगा होता है लेकिन पुरानी कार में CNG लगवाने का खर्च काफी कम हो जाता है ऐसे में बचे हुए पैसों का इस्तिमाल आप दूसरे कामों में कर सकते हैं ये तो था बाहर से कार में CNG लगवाने का एक बड़ा फायदा अब आपको बाहर से किट लगवाने के नुकसान भी बता देते हैं आफ्टर मार्केट CNG किट अगर अच्छे मेकैनिक से न लगवाई जाए तो इससे परिशानी ज्यादा बढ़ जाती है अपना काम छोड़ कर आपको बार बार मेकैनिक के पास जाना पड़ता है जिससे समय और पैसे दोनों खराब होते हैं साथ ही अगर किट में कुछ खराबी हो तो दुर घटना होने का भी डर बना रहता है इसलिए अच्छी किट को चुनना भी काफी चुनाती पूर काम है बाजार में कई तरह की किट मिलती हैं ऐसे में अत्य करना की कौन सी किट लगवानी है किस कमपनी के किट से दूर रहना है यह मुश्किल हो जाता है कई बार दुकांदार आपको जिस किट की सला देता है वैक किट आपकी कार को सूट ना करे तो परिशानी और बढ़ जाती है इसके लावा बाहर से किट लगवाने से कई और परिशानिया है जैसे कार का सस्पेंसन भी खराब हो जाता है कार पीछे से जुग जाती है जिससे खराब सड़कों और स्पीड ब्रेकर पर कार को नुकसान हो जाता है साथ ही बाहर से किट लगवाने पर कमपनी की वारंटी भी खत्म हो सकती है ये तो थे बाहर से CNG किट लगवाने के फायदे और नुकसान, अब बात करते हैं कंपनी इफटेट CNG कार के फायदे और नुकसानों की, बाहर के मुकाबले अगर कंपनी से CNG किट वाली कार खरीदी जाए तो ये लंबे समय तक फायदा देती है, कंपनी की ओर से सभी तरह की जाच करने के बाद ही किट को कार में लगाय जाता है जिसे सुरक्षागी चिन्ता नहीं होती करके के नुखसानों के और पेट्रोल कार के मुकावले काफी महगी होती है जिससे कई बार ग्रहक का बजट खराब हो जाता है ऐसी कारों पर ज्यादा वोकिंग होती है जिसके लिए आपको लंबा वेटिंग पिरियेड भी देखना पड़ता है हमने आपको बाहर से सिंजी किट लगवाने के और कमपनी फिडिट कार लेने के फायदे और नुकसान दोनों बता दिये अब यह आपके हाथ में है कि आप क्या फैसला लेते हैं बाकिये जानकारिया आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट वॉक्स में जरूर बताएं और अगर यह काम की है तो अपने दोस्तों को शेर भी कर दें शुक्रिया